हलो विन चंद्रमापल लगातार नए नए यहाँ पे अंतरिक्ष अभियान किये जा रहे हैं इसके पहले अमेरिका, रशिया, भारत और चीन के द्वारा प्रियास किये जा चुके हैं इसी कड़ी में हमने देखा कि हाल ही में यहाँ पर रशिया के लूना 25 और भारत के चंद् अभियान है जिसको चंद्रमा के दक्षणी ध्रोपर यहाँ पर लेंडिंग होनी है यह इतना कठिन क्यों है क्यों यहाँ पर चंद्रमा के दक्षणी ध्रोपर यहाँ पर लेंडिंग करना आसान नहीं है इसके पीछे के रीजन क्या है चंद्रमा के दक्षणी ध्रोपर की लूना 25 जो है वो भी आपको चंद्रमा के दक्षणी ध्रू पर ही उसको भी लेंडिंग कराना था क्योंकि देखा जाए तो जो दक्षणी ध्रू है वो पृत्वी से दिखाई नहीं देता है और इसके कारण उसके बारे में उस छेत्र में यहाँ पर पानी की संभावनाय और भी जादा यहाँ पर होने के बारे में कहा जाता है इसी पर पेक्ष में अन्वेशन इत्यादी के माध्यम से चंदर्मा के दक्षण इध्रू को بारे में पता करने को लेकर ये अभ्यान किए गए हैं चलिए समझते हैं कि चंदर्मा का दक्षण इध्रू इतना कठिन क्यूं है परिस्थितियां इतनी यहां पर कठिन क्यूं है अगर देखें यहां पर चंद्रियान 3 का जो mission यहां पर है इस संदर्भी जो जानकारी हमें यहां पर अब तक देखने को मिलती है यहां पर विशेष रूप से जो अभियान आपको देखने को मिलेगा देखे चंद्रियान 2 यहाँ पर देखा जाए तो 2019 में यहाँ पर दक्षणी ध्रूप पर एक रोवर उतारना चाहता था लेकिन देखा जाए तो अभियान यहाँ पर आपको अस्वल रहा अंसिक रूप से यहाँ पर लेंडर रोवर की जो सॉफ्ट लेंडिंग यहाँ पर नहीं हो पाई थी भारत नहीं अभियान पहले भी किया था लेकिन चंद्रियान 2 आपको पूरी तरीक्ये सफल नहीं रहा विक्रम यहाँ पर देखा जाय तो आपको crash land हो गया था और उसके बाद देखा जाए इसकी जानकारी एक बार फिर से भारत 2023 में ऐसा एक और अभियान करने जा रहा है चंद्रियान 3 के माध्यम से इसको जैसे आपने पता होगा कि 14 जुलाई को हमने देखा कि चंद्रियान 3 को यहाँ पर लॉंच किया गया और एक महिने की करीब यात्रा के पस्चात लिए जादा की यात्रा के पस्चात 23 अगस्त को यहाँ पर इसकी लेंडिंग होनी है ठीक है कब होनी है 23 अगस्त को अब यहाँ पे देखें ये उसी जगहा पर learning करेगा जहाँ पे 70 डिग्री अकषांस पर चन्दमा का दक्षणी ध्रूब है तो landing भी आपको कहा है दक्षनी ध्रूँ पर होनी है तो ओभी 70 डिग्री अक्षाश पर सफलता की स्थिती क्या हो सकती है यहाँ पर दक्षनी ध्रूँ के संदर्व में यहाँ अधि हम देखते हैं तो दक्षनी जो ध्रूँ है यहाँ पर सॉफ्ट लेंडिंग वाला देखा जाए भारत यहाँ पे पहला देश हो सकता है इससे पहले जो हमने पूरवर्ती अभियान के संदर्ब से देखे हैं तो भूमद रेखी छेत्र में भूमद रेखा कि उत्तरों दक्षण के छेत्र में यहाँ पर देखा जाए मूलता आपको चंदर अभियान देखने को मिले है लेकिन भारत के संदर में देखा जा तो यह एक यहाँ पर पहला अफसर हो सकता है जो यहाँ पर एक सफल लेंडिंग भारत दक्षणी धूपर संपादित कर सकता है और एक गवर्व शाली यहाँ पर चंद हासिल कर सकता है लेकिन यहाँ पर समझना है समझना है कि दक्षणी धूपर अब तक कोई अभियान क्यों नहीं किये गए है या अभी तक कोई सफल अभियान क्यों नहीं किये गए है या बहुत जादा अभियान अब तक क्यों नहीं किये गए हैं इसके पीछे के गर हम कहानी को देखें देखें मूलता भूमद रेखी छेतर में ही यहाँ पर जातर अभियान आपको देखने को मिलते हैं जैसे की चांग E4 जो चाइना का एक यहाँ पर चंद्रमा अभियान था सुदूर हिस्से पर उतरने वाला यहाँ पर पहला मिसन था और इसी छेतर में देखा जाए तो मूलता आपको लेंडिंग यहाँ पर जादा आसान और आपको सुरक्षित रहती है और इस कारण से आपको मोस्ली अभियान जो होते हैं इन छेतरों में किये जाते है तापान की बात करें इस छेतर में तापान की तरह जाता है क्योंकि वो भी एक बड़ा इफेक्ट डालता है किसी भी अभियान के संदर में तो उपकरणों के लंबे और निरंतर संचालन में भी यहाँ पर आपको यह सहायक हो सकता है दूसरा सता कैसी है इस छेतर में सता अगर हम देखे तो मूल्टा कैसी है आपको संतल है भूमदरेखी छेतरों में आपको जूचंदरमा के जहां पर आपको अभियान होते है संतल है धलान, पहाड़ियां और क्रेटर यहाँ पर इस छेतर में आपको काफी कम देखने को मिलते हैं जिसके कारण इहां पर इस अभियान को संचालिद करना ज़ादा आसान है इसके लाब प्रकास अगर हम देखे तो यहाँ पर आपको प्रचुर मात्रा में मिलती है और इसके कारण यहाँ पर देखा जा तो सौर आधारित उपकरणों को आप अगर अपने अभियान में कह सकते हैं कि जो आपने लेंडर रोवर्स भेजे हैं अगर आप उसमें उसे और दक्षणी धुरू की अगर हम बात करें कि अभी तक यहाँ पर क्यों नहीं पहुंचा है तो आपको इस्थिती बहुत ही उल्टी दिखाई देती है अर्था जो भूमद रेखी छेत्रों में आपको जैसी स्थिती दिखाई देती है वो यहाँ पर आपको नहीं देखने को मिलती है क्योंकि जो चंद्रमा का आपको दक्षणी धुरू है यहाँ पर काफी अथी क्रेटर है जो कुछ सेंटी मीटर से लेकर के कुछ किलो मीटर तक के आपको देखने को मिल सकते हैं तो बहुत गहरे गड़े भी आपको देखने को मिल सकते हैं हलके गड़े में लेक के कारण जो तापमान रहता है वो भी यहां पर आपको ज़्यादा ठंडा रहता है बताया जाता है कि माइनस 230 डिगरी Celsius का यहां पर आपको तापमान हो सकता है इसके बाद ऐसी स्थिति में आपको उपकरणों को संचालित करना भी आपको काफी कठिन हो सकता है और ये एक स्थिति देखे जा किसी भी अभियान के लिए जो एक विपरीत और कठिन परिस्थितियां हो सकती है वो सारी परिस्थितियां आपको दक्षनी धुरूपर चंद्रमा के देखने को मिलती है यहां तक अगर हम देखे जो सूरी की रोशनी यहां पर आपको क्यों नहीं पहुंचती है चंद्रमा के दक्षनी धुरूपर इस स्थितियों पर अगर हम प्रकास डालें तो यहां पर एक स्थिति आपको जिग्राफिकल तोर पर भी हमें देखने को मिलती है सबसे पहले देखे पृतिवी जो है आपकी पृतिवी जो है वो कैसी है 23.5 degree Celsius पर यहां पर आपको जھुकी हुई है और चंद्रमा कितना है 1.5 degree Celsius पर आपको जुका हुआ है जिसके कारण धुरू पर आपको कई क्रेटर यहां पर बनते है रोशनी आपको नहीं पहुंसती है और मूलता जो छेतर है वो आपका छाया गच्छ आपको छेतर है यह बड़े-बड़े आप यहाँ पर आप देख सकते हैं जो कि आपको एक बड़े कायले नुमा यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे बहुत बड़े बड़े गड़े हैं कई किलोमेटर से सेंटी मीर तक यहां छोटे छोटे आपको भी इसमें गड़े दिखाई देते हैं और बड़े से बड़े गड़े भी आपको इसमें देखने को मिलते हैं तो इसके कारण आप मान लीजेगर कोई अभियान यहाँ पे संचालित करता है वो अचानक यहाँ पी जा सकता है ठीक है गहरे गड़ों में चला जाएगा और वहाँ पर परयात रोशी ना होने कारण उस अभियान की यहाँ पर कितने समय तक संचालित किया जा सकेगा सफल इसकी भी संभावना इसलिए कम हो जाती है और इसी कारण कई बार क्रैश लेंडिंग के स्थितियां हो सकती है और आपका अभियान पूरी तरीके से असफल हो सकता है अब देखा जाते हैं धुवी छेत्र को लेकर इतनी जिग्यासा क्यों है लोग इत अध्यन क्यों करना च देखें ये छेत्र अग्यात है और जब भी कोई चीज अग्यात होती है था हमें जिग्यासा जादा होती है ठीक है कि आखिर उस छेत्र में कैसा क्या हो सकता है हमारे मन में कई तरीके के विचार आते हैं और ऐसे ही कुछ विचारों के बारे में हमें यहां पर पानी जैसे जिग्यासा है बहुत सारे यहां पर घनिस्तत्यों की जिग्यासा है क्या जीवन हो सकता है यहां पर ऐसी जिग्यासा है और क्या छुपा हुआ है इन सारी चीजों के बारे में एक जिग्यासा है और जिसे यहां पर जानने का प्रयास किया जा रहा है दक्षनी धुरू को यहा 2008 में भारत की द्वरा यहां पे लॉंच किया गया था इसने क्रेटर में पर्यापत मात्रे में बर्फ के अणवों की उपस्थती के बारे में जानकारी अलरी दी थी और उसके बात से लगातार शेतर में अभियान को लेकर एक चर्चा का विशय बना रहा जिग्यासा और भी जादा बढ़ती है क्रेटर के बारे में अगर हम देखें तो यह कई तत्तों इसमें पानी के भी हो सकते हैं जो अर्बो वर्सों से यहां पे आपको जम्य हुए वस्था में देखने को मिल सकते हैं तो एक जिग्यासा है कि सायद इन क्रेटरों में पानी की इस्थिती हो सायद यह जो बड़े बड़े आपको गड़े हैं सायद इसमें आपको पानी हो सकता है या पानी ना सही तो पानी के आपके अड़ू यहां पर आपको सुरक्षित लेंड कराएं और उसके बाद जब यहाँ पर खोज और अन्वेशन होगा जो डेटा आएगा जो images आएगे उससे हमें यहाँ पर पता चलेगा कि exactly जो हम सोच रहें क्या वो वैसा है या उससे जादा है या वैसा कुछ नहीं है तो यहाँ पर यह सब डिपेंड करेगा दक्षण इध्रू के संदर में भारत के चंद्रियान 3 अभियान के सफल लेंडिंग के पशाथ और वहाँ पर unvation की स्थितियों से फिलहाल आज के स्चेन में इतना है next वीडियो में कुछ और ऐसे ही पहलों के साथ मिलेंगे चंद्रियान 3 की लेंडिंग के साथ ही यहाँ पर उससे सम्मंति सभी डेटा को लेकर प्रस्तुत होंगे फिलहाल आज के लिए इतना है thank you so much and good luck